नमस्कार, Hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम प्रधानमंत्री का संबोधन 15 अगस्त के दिन दिया हुआ उसका डिक्टेशन लिखेंगे। पाँच सेकंड में रेडी हो जाइए प्लीज़। स्वतंत्रता दिवस के संबोधन में पाँच प्रतिज्ञाएँ लेने की बात कही। जनता इन प्रतिज्ञाओं का सम्मान कर सकती है, पर क्या नेता भी करेंगे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वतंत्रता दिवस भाषण इस बड़ी महत्वाकांक्षा को परिभाषित करता है कि भारत दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित देश बन जाएगा। उन्होंने सरकार तथा जनता के लिए दीर्घकालीन रोडमैप पेश किया, जिसमें अगले 25 वर्ष के लिए अनेक लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। उन्होंने दो हज़ार सैंतालीस के लिए पाँच प्रतिज्ञाओं की बात कही। इनमें भारत को विकसित देश बनाने, गुलामी के कोई भी लक्षण मिटाने, विरासत पर गर्व करने, एकता तथा अपने कर्तव्य पूरे करने की बात शामिल है। पाँच प्रतिज्ञाएँ एक ही निरंतरता का हिस्सा हैं, क्योंकि इनमें से हर एक दूसरे से जुड़ी है। इसी प्रकार इन प्रतिज्ञाओं से प्राप्त होने वाले लक्ष्य भी एक दूसरे से जुड़े हैं। विकसित देश के लिए केवल उच्च प्रति व्यक्ति आय जरूरी नहीं है, हालाँकि यह आवश्यक है, पर यह अपने आप में काफ़ी नहीं है। विकसित देश का अर्थ व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा नागरिकों के बीच समता है। यह तथ्य सभी जानते हैं कि विकसित देशों या अधिकांशतः पश्चिमी देशों के नागरिक न केवल तुलनात्मक रूप से ज़्यादा अमीर हैं, बल्कि जीवन के उच्च मानकों का पालन करते हैं। ये देश दुनिया में सर्वाधिक स्वतंत्र देश हैं। इन देशों में लोग उस समय तक अपनी इच्छानुसार कुछ भी कहने व करने के लिए स्वतंत्र हैं, जब तक उससे अन्य नागरिकों को चिंता या नुकसान ना हो। यही कारण है कि भारत व अन्य देशों के लोग कनाडा, अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया व अन्य विकसित देशों में जाना और वहाँ बसना चाहते हैं। भारत भी ऐसा देश बन सकता है, बशर्ते कि राजनेता वर्ग व समाज इन परिस्थितियों को पैदा करने वाली गुलामी की सोच समाप्त करने की प्रतिज्ञा कर ले। विरासत में गर्व, एकता तथा अपने दायित्व निभाने की ज़िम्मेदारी की भावना देश को मज़बूत, आत्मविश्वासी व दृढ़ बनाएँगी। प्रधानमंत्री मोदी एक प्रेरक नेता हैं, जिनका करिश्मा चुनाव जीतने व लोगों को सार्वजनिक जीवन में सार्थक सहभागिता के लिए प्रेरित करता है। इस बात में कोई संदेह नहीं कि व्यापक जनता भारत को विकसित देश बनाने के उनके आह्वान का जोश के साथ समर्थन करेगी। लेकिन असली समस्या राजनेताओं के साथ है। क्या भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर वे इसका पालन पूरी भावना के साथ करेंगे? इसके जवाब के बारे में निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता है। केंद्र सरकार ने कोरोना काल के सर्वाधिक चुनौतीपूर्ण समय समेत हमेशा राजकोषीय रूप से व्यावहारिक रहने का प्रयास किया है। हर केंद्रीय बजट बनाने के पहले वह कभी अर्थशास्त्रियों व विशेषज्ञों की इन अपीलों के सामने नहीं झुकी कि यह समय अलग है, इसलिए सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करना चाहिए। लेकिन हर साल ज़्यादा खर्च के लिए एक या दूसरा बहाना बनाया जाता है। लेकिन मोदी सरकार ऐसी मांगों के सामने कभी नहीं झुकी है।
मोदी ने खैरातों के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया है, जिसका अनेक गैर भाजपा नेता, खासकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल विरोध कर रहे हैं। लेकिन दुर्भाग्य से राज्यों में सत्तारूढ़ भाजपा ने खैरात रोकने तथा लोकरंजकता के स्वर धीमे करने की ज़्यादा पहल नहीं की है। कम से कम स्पष्ट दिखने वाला ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है। संक्षेप में, जहां भारत की जनता मोदी द्वारा दिलाई गई प्रतिज्ञाओं का सम्मान करने को तैयार हो सकती है, यही बात राजनेताओं की गंभीरता के बारे में नहीं कही जा सकती है। ये डिक्टेशन छः मिनट सत्ताईस सेकंड में बोली गई है। यदि आप कुछ वर्ड्स छूट गए हैं आपके या आप उसको सही से नहीं लिख पाए हैं तो प्लीज़ आप मिला के उसको सही करिए। लिखने के बाद रीडिंग करिए, रीडिंग करने के बाद टाइप करिए, फिर उसके बाद आप दोबारा से इस वीडियो से सुनिए कि आपकी कितनी गलतियाँ हुई हैं। डेली की प्रैक्टिस ही आपकी इम्प्रूवमेंट की एकमात्र की है। तो वीडियो यदि अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.